हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में gametogenesis के बारे में पढ़ेंगे। इससे NEET के अंदर हर साल दो क्वेश्चन इस टॉपिक से आता ही आता है। तो इसको हम पढ़ेंगे कैसे गैमेट जनरेट होता है, फिर साथ में जो NEET में क्वेश्चन आए उसको करेंगे। ठीक है, gametogenesis. अब देखिए, gametogenesis का मतलब होता है गैमेट का जनरेशन, गैमेट का पैदा होना कहलाता है gametogenesis. मेल के केस में जो गैमेट प्रोड्यूस होता है कौन सा होता है? SPERM. फीमेल के केस में जो गैमेट प्रोड्यूस होता है ओवम। SPERM प्रोड्यूस होता है टेस्टिस से निकलता है और ओवम निकलता है ओवरी से। ठीक है, इस निकलने की प्रोसेस को, जनरेट होने की प्रोसेस को हम बोलते हैं gametogenesis. इतना समझ में आया? अब देखिए आगे बात कर रहा है in testis the immature male germ cell. Testis के अंदर जो इमेच्योर मेल जर्म सेल होती है उसको स्पर्मेटोगोनिया बोलते हैं। ये समझने के लिए आपको इस डायग्राम पे फोकस करना होगा और सबसे मेजरली जिस पे फोकस करना है वो ये डायग्राम है। मैंने आपको पिछले फर्स्ट लेक्चर में ऐसे भी एक डायग्राम बनाया था, इसमें मैंने आपको बताया था ये सेमनीफेरस ट्यूब्यूल है। ये सेमनीफेरस ट्यूब्यूल के अंदर यहाँ पे बहुत सारी सेल जो है ग्रो हो रही है, डेवलप हो रही है। इसको हम बोलते हैं स्पर्मेटोगोनिया। ये इमेच्योर मेल जर्म सेल है। ये ग्रो होती है, डेवलप होती रहती है, होती रहती है और फाइनली जाके ये डिवाइड होकर SPERM बनाती है। ठीक है, तो अब देखिए क्या बोल रहा है इसके अंदर कि कह रहा है the immature male germ cell produce sperm. जो इस इमेच्योर मेल जर्म सेल है इसकी बात कर रहा है, यानी ये जो है इमेच्योर मेल जर्म सेल, इसकी एक सिंगल मेल जर्म सेल की बात कर रहा है। इसकी चाहे इसमें ले लीजिए इसको, चाहे इसमें ले लीजिए इसको, ये जो इमेच्योर मेल जर्म सेल है इसको हम बोलते हैं स्पर्मेटोगोनिया। ये आगे जाके फाइनली बनाती क्या है? SPERM बनाती है। ये कैसे बनता है इसी के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, इमेच्योर मेल जर्म सेल को हम बोलते हैं स्पर्मेटोगोनिया। इतना समझ में आ गया? ठीक है, सिंगली हम बोलेंगे इसको स्पर्मेटोगोनिया, सिंगल मैंने बोल दिया इसको स्पर्मेटोगोनिया। ये स्पर्मेटोगोनिया जो है प्रोड्यूस करती है SPERM. SPERM का प्रोडक्शन कहलाता है स्पर्मेटोजेनेसिस। ये सेल आगे जाके डबल होके डिवाइड करके SPERM बनाएगी, इसलिए इसका SPERM का जनरेशन कहलाता है स्पर्मेटोजेनेसिस। अब देखिए, sperm that begin at the puberty. Spermatogenesis जो है मेल के केस में जब पवर्टी शुरू होती है तो SPERM का जनरेशन शुरू हो जाता है। द स्पर्मेटोगोनिया, सिंगल स्पर्मेटोगोनियम, इस सिंगल सेल को हम बोल रहे हैं, मतलब एक सेल को हम बोल रहे हैं, एक सेल को, ये वाली सिंगल, इसमें से एक सेल सिंगल जो इमेच्योर जर्म सेल है इसको हम गोनिया की जगह गोनियम बोल रहे हैं। समझ में आया? एक इंडिविजुअल सेल को हम बोल रहे हैं स्पर्मेटोगोनियम। सिंगली अगर हम बोलेंगे स्पर्मेटोगोनियम, और ये बहुत सारी होगी, मल्टीपल नंबर में होगी, तो क्या बोलेंगे? स्पर्मेटोगोनिया। इतना समझ में आया? I hope समझ में आया होगा आपको। Spermatogonia present on the inside wall of seminiferous tubule. ये स्पर्मेटोगोनिया प्रेजेंट होती है अंदर, ये किसका स्ट्रक्चर है? सेमनीफेरस ट्यूब्यूल का। ये स्पर्मेटोगोनिया प्रेजेंट होती है किसके अंदर? सेमनीफेरस ट्यूब्यूल की वॉल के अंदर। किसके अंदर प्रेजेंट है? सेमनीफेरस ट्यूब्यूल की वॉल के अंदर। ठीक है, अब आगे देखिए, ये जो स्पर्मेटोगोनिया है ये मल्टीप्लाई करती है माइटोसिस डिवीजन से एंड इंक्रीज इन नंबर। अब ये देखिए, अगर आपको यहाँ दिख रहा होगा कि ये सिंगल सेल अपने आप को मल्टीप्लाई कर रही है, मल्टीप्लाई कर रही है, मल्टीप्लाई कर रही है, अपने नंबर्स को बढ़ा रही है ताकि वो आगे डिवाइड होके फाइनली स्पर्म बना सके। एंड इंक्रीज इन नंबर, हर स्पर्मेटोगोनियम सेल जो है डाइप्लॉइड होती है। डाइप्लॉइड का मतलब क्या होता है? टू एन, ट्वाइस इन नंबर होती है, जिसके अंदर छियालीस क्रोमोसोम्स होते हैं। इसको समझने के लिए एक पूरा चार्ट है, ये चार्ट को आप ध्यान से देखिए। ये जो है सेल है, इमेच्योर मेल जर्म सेल है। झुंड में इसको हम बोलेंगे स्पर्मेटोगोनिया। सिंगल एक सेल निकाल देंगे तो इसको हम बोलेंगे स्पर्मेटोगोनियम, जो कि इमेच्योर मेल जर्म सेल के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन स्पर्मेटोगोनियम सेल बोला जाएगा इसको, सिंगल अगर होगी। ये सेल जो है अपने आप को क्या कर रही है, मल्टीप्लाई कर रही है, ग्रो कर रही है। तो ये जो सेल होती है immature male germ cell spermatogonia, ये डाइप्लॉइड इन नंबर होती है, टू इन नंबर होती है, ठीक है। तो टू इन नंबर होने के कारण इसके अंदर माइटोसिस होगा, माइटोसिस होगा, माइटोसिस से एक से दो बनेगी, दो से फिर ये अपने आप को क्या कर रही है, ये अपने आप को ग्रो कर रही है, ये अपने आप को ऐसे ग्रो कर रही है। तो ये जो है सेल अपने आप को ग्रो कर रही है। इस वाली फेस को हम बोलते हैं अपने आप को क्या कर रही है, मल्टीप्लाई कर रही है, अपने आप को मल्टीप्लाई कर रही है, इसलिए बोलते हैं मल्टीप्लिकेशन फेस। अब देखिए इनमें से कोई एक सेल जो है, मान लीजिए ये वाली सेल आगे जाके, ये वाली सेल आगे जाके डिफ्रेंशिएट होगी और ये सेल को स्पर्म बनाना रहा होगा। आपके मन में क्वेश्चन आ सकता है कि सर सारी सेल क्यों नहीं एक साथ स्पर्म बना सकती है, ये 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 सारी सेल अगर एक साथ स्पर्म प्रोड्यूस करेगी तो टेस्टिस के अंदर से, टेस्टिस के अंदर से स्पर्म जो है एक साथ फॉर्म हो जाएगा और टेस्टिस में स्पर्म बनेगा ही नहीं। तो टेस्टिस में स्पर्म नहीं बनेगा तो स्पर्म प्रोड्यूस ही नहीं होगा। इसीलिए कोई कुछ कुछ सेल जो है आगे जाके फर्दर डिवाइड होकर स्पर्म बनाती है। अब मान लीजिए इनमें से एक सेल ये, ये डाइप्लॉइड स्पर्मेटोगोनियम सेल ये आगे जाती है, ठीक है, और इसको डिवीज़न करके स्पर्म बनाती है। अब ये जो आगे जो सेल जाएगी, ये मान लीजिए इसने आगे ग्रो कर लिया, ये इस वाली सेल को हमने बोला प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स। अब ये जो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स है, ये वाली सेल, ये वाली सेल के अंदर मियोसिस होगा क्योंकि फाइनली हमको स्पर्म बनाना है। ये प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट सेल के अंदर मियोसिस होगा। मियोसिस इसलिए होगा क्योंकि इसके अंदर जो सेल है इसमें 46 क्रोमोसोम है, ठीक है। मियोसिस होने के कारण इसके जो 46 क्रोमोसोम है वो हाफ हो गए, 23 इसमें आ गए, 23 इसमें आ गए, यानी ये डबल इन नंबर थी, ये सिंगल नंबर हो गई, ठीक है। तो फर्स्ट मियोसिस हुआ इसके अंदर जो सिंगल नंबर हो गई। अब देखिए इसके अंदर मियोसिस सेकंड भी होगा, क्यों? क्योंकि अभी जो क्रोमोसोम नंबर 23 इसमें आए, 23 इसमें आए, ठीक है, तेईस तेईस क्रोमोसोम तो आ गए, लेकिन क्रोमोटिड इसके अंदर जो है वो डबल है, क्रोमोटिड तो वही है, तो क्रोमोटिड को हाफ करने के लिए इसमें फर्दर मियोसिस होगा, इसलिए दो मियोसिस की स्टेज होती है, मियोसिस फर्स्ट और मियोसिस टू। तो इसमें फिर मियोसिस हुआ जिसमें ये वाली सेल के अंदर क्रोमोसोम नंबर और क्रोमोटिड नंबर दोनों हाफ हो गए, इसके अंदर क्रोमोसोम नंबर और क्रोमोटिड नंबर दोनों हाफ हो गए। मियोसिस के कारण एक से दो सेल प्रोड्यूस हुई, इसमें भी दो सेल प्रोड्यूस हुई। अब देखिए ये वाली जो सेल है सब में अब सारी जो क्रोमोसोम नंबर और क्रोमोटिड की संख्या है हाफ हो गई। अब ये जो सेल है आगे डिवाइड होके फर्दर जो है डेवलप होगी, अपने आप को ग्रो करेगी, ठीक है। जब ये ग्रो करेगी अपने आप को, ये फाइनली स्पर्म बनाएगी। अब जो इस स्टेज में ये सेल है इसको हम बोलते हैं स्पर्मेटिड। इस स्टेज में जो सेल है इसको हम बोलते हैं स्पर्मेटिड। ये स्पर्मेटिड सेल, ये वाली सेल, इसके अंदर जो है जब टेल आ जाएगी, इसके अंदर ये मान लीजिए एन सेल है, सिंगल इन नंबर है, जब इसके अंदर टेल आ जाएगी मेटामॉर्फोसिस होगी, मेटामॉर्फोसिस होने के कारण ये जो फाइनल प्रोडक्ट जो बनाएगी स्पर्म बनाएगी। इसी को इस चैप्टर में, इस लेक्चर में समझाया गया है। अब देखिए, बोला गया है कि स्पर्मेटोगोनिया प्रेजेंट होती है सेमनीफेरस ट्यूब्यूल के अंदर, माइटोसिस डिवीजन हुआ जिससे इंक्रीज हुआ नंबर, बिल्कुल सही है। हर स्पर्मेटोगोनियम सेल जो है डाइप्लॉइड होती है और कंटेन करती है छियालीस क्रोमोसोम। हर स्पर्मेटोगोनियम सेल जो है डाइप्लॉइड होती है और कंटेन करती है कितना, forty six chromosome, forty six chromosome. अब इसके अंदर पीरियोडिकली म्यूसिस में जाएगी, एक साथ म्यूसिस में नहीं जाएगी, पीरियड में कुछ टाइम के बाद कुछ कुछ सेल ही म्यूसिस में जाएगी। जैसे इसमें ये वाली सेल म्यूसिस में गई, क्यों, मैंने आपको बताया था सारी सेल एक साथ जो है डिवाइड नहीं होगी। अगर सारी सेल एक साथ ग्रो करके स्पर्म बनाएगी तो टेस्टिस से स्पर्म ही खत्म हो जाएगा, स्पर्म प्रोड्यूस ही नहीं हो पाएगा। तो इसीलिए कुछ सेल जो है वो म्यूसिस के अंदर जाती है। जैसे इसमें प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट सेल जो है वो म्यूसिस डिवीजन में गई, ये वाली सेल जो है म्यूसिस डिवीजन में गई, इसके अंदर म्यूसिस फर्स्ट हुआ। अब म्यूसिस फर्स्ट में क्या हुआ, म्यूसिस फर्स्ट में जो हुआ टू इक्वल हाफ सेल में बटी, दो इक्वल हाफ में बटी, जिसको हमने बोला ये वाली सेल जो है प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट दो इक्वल हाफ में बटी, इसको हम बोलते हैं क्या, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स, ठीक है। अब ये जो सेल है ये दो इक्वल हाफ में बटी और इसको हमने बोला सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स। अब ये जो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स है इसमें 23 क्रोमोसोम्स हैं, इसमें 46 क्रोमोसोम थे, ये जब दो इक्वल हाफ में बटी तो इसमें 23 क्रोमोसोम हो गए, इसमें 23 क्रोमोसोम्स हो गए, ठीक है। अब कह रहा है कि द सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स में इसमें 23 क्रोमोसोम्स हैं। अब क्रोमोटिड का नंबर हाफ करने के लिए ये सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट सेल जो है फिर मियोसिस में जाएगी और बनाएगी फोर इक्वल स्पर्मेटिड्स। अब क्रोमोटिड क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो गया, अब क्रोमोटिड्स का भी नंबर हाफ करने के लिए ये वाली सेल जो है फर्दर मियोसिस सेकेंड डिवीजन में जाएगी और ये बनाएगी स्पर्मेटिड सेल। अब ये जो है ग्रो करके इसने बनाया हाफ है, ये ये बनी स्पर्मेटिड सेल। ये स्पर्मेटिड सेल जो है फर्दर डेवलप होके इसके अंदर टेल आ जाएगी, मेटामॉर्फोसिस होगी, ये फर्दर डेवलप होके क्या बना रही है, स्पर्म। यानी ये म्यूसिस के कारण स्पर्म बने, इन चार सेल से चार स्पर्म प्रोड्यूस हुई, ठीक है। अब देखिए ये सेल जो है 23 क्रोमोसोम था, ये म्यूसिस के कारण ये फिर डिवाइड हुई और इसने बनाया स्पर्मेटिड। जैसे कि अगर आप 3.5 फिगर में देखेंगे, अभी इसको भी मैं समझाऊंगा। What would be the number of chromosome in spermatids. अब पूछ रहा है कि क्या कितने नंबर होंगे क्रोमोसोम का स्पर्मेटिड के अंदर। जो भैया म्यूसिस फर्स्ट में था सेम उस म्यूसिस सेकंड में भी वही क्रोमोसोम नंबर होगा। The spermatid transform into spermatozoa.
जिसको हम बोलते हैं स्पर्मियोजेनेसिस। ये वाली स्पर्मेटिड सेल, ये जो है इसके अंदर मेटामॉर्फोसिस होगा। मेटामॉर्फोसिस का मतलब होता है टेल आना। जब इसके पास टेल आ जाएगी तो ये स्पर्मेटोजोआ, स्पर्मेटोजोआ टेल को भी बोलते हैं, या फिर हम इसको हम बोलते हैं स्पर्म। अब ये स्पर्म बनने की प्रक्रिया को हम बोलते हैं स्पर्मियोजेनेसिस। जेनेसिस का मतलब होता है बनना। इतना समझ में आया? अब इसी चीज को इसमें देखिए, ये डायग्राम से क्वेश्चन आता है नीट के अंदर, इसको आप मार्क कर लीजिए। अभी मैं क्वेश्चन करवाऊंगा। देखिए उसी को इस डायग्राम में समझाया गया है। ये एक स्पर्मेटोगोनियम है जो कि इमेच्योर मेल जर्म सेल है। ये डिवाइड करेगी माइटोसिस से और बनाएगी क्या, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स। ये इन प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स में कुछ के अंदर मियोसिस होगा जो कन्वर्ट हो गया आके जाके सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स में। ये सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट कन्वर्ट होके फाइनली स्पर्मेटिड बनाएगी। ये स्पर्मेटिड में जब टेल आ जाएगी मेटामॉर्फोसिस के कारण तो ये फाइनली स्पर्म बन रहे हैं ऊपर, अगर आपको दिख रहा है। अब आपको याद होगा कि फाइनली ये सेट्रोली सेल है। सेट्रोली सेल का क्या काम था? सेट्रोली सेल का काम ये था, जो ये इमेच्योर मेल जर्म सेल है स्पर्मेटोगोनियम, इसको क्या प्रोवाइड करना होता है, नरिशमेंट या न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना होता है। तो सेट्रोली सेल का ये काम था। ये मुझे लगता है कि अब ये आपको डायग्राम समझ में आ गया होगा। तो नीट से इसकी लेबलिंग आ जाती है और बोर्ड CBSE BOARD में इस डायग्राम का पूरा स्ट्रक्चर आ जाता है। जो मैंने ये चार्ट बनाया है इसको मैं अपने प्रोफाइल में लगा दूंगा। इस चार्ट को आप ncert में यहाँ पे बना लीजिएगा ताकि आपको समझ में आ जाएगी कैसे कैसे हुआ। सबसे पहले मल्टीप्लिकेशन हुआ, फिर ग्रोथ हुआ, फिर फाइनली स्पर्म बना। ठीक है, अब इसी चार्ट को यहाँ पे भी बनाया गया है ncert में, इस पेज पे। अगर आपको ये इजी लग रहा है तो आप ये समझ ये पढ़ लीजिए, अगर आपको वो इजी लग रहा है तो आप उससे समझ सकते हैं। ठीक है, जो क्वेश्चन आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं वो AIPMT 2015 में क्वेश्चन आया हुआ है। पूछ रहा है कौन सी सेल gametogenesis में डाइप्लॉइड इन नंबर होती है। तो ऑप्शन दे रखा है स्पर्मेटोगोनिया, ऑप्शन बी दे रखा है secondary polar body, option C दे रखा है प्राइमरी पोलर बॉडी, या ऑप्शन डी दे रखा है स्पर्मेटिड्स। तो देखिए जितने भी gametogenesis से क्वेश्चंस होंगे वो या तो इस चार्ट से आएंगे जो मैंने आपको बताया, या फिर इस डायग्राम से। तो देखिए इसमें पूछा था कि ऐसी कौन सी सेल है जो डाइप्लॉइड इन नंबर होती है। सिर्फ एक ही सेल है स्पर्मेटोगोनियम जो डाइप्लॉइड इन नंबर होती है, बाकी सारी सेल स्पर्मेटोसाइट्स ये हैप्लॉइड होती है, स्पर्मेटिड हैप्लॉइड होती है, स्पर्म हैप्लॉइड होता है। सिर्फ एक सेल है gametogenesis के अंदर जो डाइप्लॉइड होती है, वो कौन सी है, स्पर्मेटोगोनिया। तो इसका क्या आंसर जाएगा, आंसर ए, ए ऑप्शन सही है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। ये क्वेश्चन आपके नीट एग्जाम 2013 में पूछा गया है। बोल रहा है हमें करेक्ट सीक्वेंस बताइए स्पर्म फॉर्मेशन का, स्पर्म कैसे फॉर्म होता है। तो अगर आपको ये डायग्राम याद है तो आपको पता होगा कि सबसे पहले क्या बनता है। सबसे पहले स्पर्मेटोगोनियम जो इमेच्योर मेल जर्म सेल है वो आगे जाके प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनाती है। सबसे पहले स्पर्मेटोगोनियम सेल होती है वो स्पर्मेटोसाइट में डेवलप होती है दूसरे नंबर पे।
ये स्पर्मेटोसाइट आगे जाके क्या बनाती है, स्पर्मेटिड्स बनाती है, ये स्पर्मेटिड बनाती है और ये स्पर्मेटिड फाइनली स्पर्मेटोजोआ में बनता है। तो सबसे पहला सीक्वेंस क्या बनेगा, स्पर्मेटोगोनिया सेल, दूसरे नंबर पे स्पर्मेटोसाइट आएगा, तीसरे पे स्पर्मेटिड और चौथे पे स्पर्मेटोजोआ। अब इस क्वेश्चन को सबसे फास्ट करने का बस यही तरीका है कि आप देखिए कि सीक्वेंस कौन सा सही है। पहले नंबर पे स्पर्मेटोगोनिया बना था, दूसरे नंबर पे स्पर्मेटोसाइट होगा, तो ये तो है ही नहीं। अब ऑप्शन आ जाते हैं सी पे, ठीक है। आप मेरे को कमेंट करके बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा। पहले नंबर पे स्पर्मेटोगोनिया बनता है ना कि स्पर्मेटिड, तो सी ऑप्शन भी गलत है। डी पे आ जाते हैं, पहले नंबर पे स्पर्मेटोगोनिया बनता है, दूसरे पे स्पर्मेटोसाइट बनता है, तीसरे पे हमारा बनता है स्पर्मेटिड, तो सी भी गलत है क्योंकि स्पर्मेटोजोआ तीसरे नंबर पे नहीं, स्पर्मेटोजोआ फाइनल प्रोडक्ट होता है। तो अब बी ऑप्शन बचा, बी ही सही होगा क्योंकि सबसे पहले नंबर पे स्पर्मेटोगोनिया बनता है, सही है, दूसरे पे स्पर्मेटोसाइट बनता है, ये भी सही है, तीसरे पे स्पर्मेटिड बनता है और चौथे पे स्पर्मेटोजोआ बनता है। तो बस इसको याद करने का बेसिक यही तरीका है कि आप इस चार्ट को, इस सीक्वेंस को याद कर लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है जो कि प्रीलिम्स 2010 में पूछा गया है। पूछ रहा है सेट्रोली सेल कहाँ पाई जाती है, तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके दीजिएगा, इसका आंसर मैं आप पे छोड़ता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन प्रीलिम्स 2008 में आया हुआ है, पूछ रहा है कि इन ह्यूमंस में at the end of first meiotic division, यानी सबसे पहले जो मियोसिस होती है जब ख़त्म होती है तो मेल जर्म सेल डिवाइड होती है फर्दर किसके अंदर, option A spermatid, option B spermatogonia, option C primary spermatocyte या ऑप्शन डी सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। तो आपने मेरा लेक्चर पढ़ा है, इसका आंसर आप मुझे फटाफट कमेंट कीजिए, फिर मैं आपको तीन सेकंड में इसका आंसर बताता हूँ, ठीक है। अब देखिए हमसे पूछा है कि पहला मियोसिस डिवीजन होने के कारण, यानी प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट सेल जो है इसके अंदर जो फर्स्ट मियोसिस डिवीजन हुआ, फर्स्ट मियोसिस डिवीजन होने के कारण जो सेकंड जो सेकंड मियोसिस डिवीजन में जो सेल बनती है वो, वो कौन से नाम से जानी जाती है, तो वो जो है सेकेंडरी म्योसाइट में जो सेल बनती है वो जानी जाती है सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट के नाम से, क्योंकि प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट जो सेल है वो उसके अंदर जब मियोसिस होगा तो वो फाइनली सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट ही बनाएगी, उसके बाद स्पर्मेटिड्स बनता है, फिर स्पर्मेटोजोआ बनता है। इतना समझ में आया? तो बेसिकली ये जो चार्ट है, कहने का मतलब ओवरऑल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको प्लीज़ अपनी एनसीईआरटी की बुक में बना लीजिएगा और इससे जितने भी क्वेश्चन है उसको सॉल्व करते रहिएगा, ठीक है। गाइस इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। आपको अगर कोई क्वेश्चन में डाउट हो, अगर आप कोई क्वेश्चन मेरे पास भेजना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, और कोई क्वेरी के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या मेरी मेल आईडी पे मुझे मेल कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।